हैं आप भी क्या सूल्डर बनाना चाहते हैं सिर्फ 5 एकसराइज में बताने वाला हूं तो मैं आपको बैसिक बेश्ट स्य बेस्ट उस साइज बताने वाला हूं कि आप घ्षर पर कर रहा हैं आपको यह वाली एक्सिसाइज में आपका स्वागत है और आज पिर यह वीडियों को बिल्कुल भी आपको मिस नहीं करने हैं तरह को आप भी चाहते हैं और आज अपने बाइसब करेंगे तो चलिए ठीक है बातों ज्याद़ नहीं बैस्ट करते हैं सीधे मैं आपको वीडियो पर लेकर चलता हूं सीधे मैं आपको इससाइज बताता हूं तो सबसे पहले देखिए ऐसा है कि वार्म आप सबसे पहले आपको करना है वो इस भी बॉ वार्म आप करना है ठीक ना वार्म आप में क्या करता हूं और आपको भी क्या करना चाहिए तो मैं आपको सब बताने वाला हूं आपको करके दिखाने वाला हूं तो आपको भी वार्म आप बहुत कहते हैं वार्म आप में क्या क्या करना है कौन से सवाल है यार वार्म आप करना है आप चाहे तो प्लॉप्स भी मार सकते हैं प्लॉप्स में सब चीज आएड़ा हो जाता है ठीक ना चलिए ठीक है मैं आपको वार्म अप करके दिखाता हूं कि चलिए कि सबसे पहले आपन को क्या करना है आप सीदे एक दम खड़े हो जाएं थोड़ा को हातों को इस तरह थोड़ा इस्ट्रेचिंग करें हैं इसे थोड़ा सा ऐसे हातों को यह इस तरह जैसे जैसे मैं कर रहा हूँ आपको भी इस तरह हाथों को ऐसे एक्टम थोल लेना है एक जैसे यह यह ठीक कर दो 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 डॉमल का इस्तामाल करने वाले हैं यह अवाय आपक जन्हें ए आब जस फे आपक ज है अपक जिसा हुआ है जो बसी है आपक में अपक जड़ने की स्थेन, कि रिख में बसी फे अद्ट टी आपक जो जग ए महीं, अब अब अपनी रहेगी फर्ष्ट इससाइज देखिए वार्मप अपने कर लिया है अब अपनी इससाइज इस्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले मैं आप अपना जो है वर्काउट करने वाला है सबसे पहले मैं जो है वार्वाल है वार्वल फश्ट सेट मानने वाला हूं वार्वल पर इस तरह की वार्वाल ले नहीं है तो आप फ्रॉड़ा सा लाइट ले सकते हैं अपने बजन के रिकोर्टिंग ठीक है ना तो यह हो गई अपनी वार्वाल ठीक यह अपने कांदों पर रखके तोड़ा सा हाथों को अपना पुझी सर बना लें ठीक है ना इस तरह आपको ऊपर को इस तरह उठाके इस तरह आपको सुल्डर मानना है यह इस तरह हैं इस तरह हम आपको यह उपर तक पुर लए जा है तीन चार आप पांच च्छै आप साथ आट नो दस ग्यारा आप बारह तो मैंने इसके टेटेशन मान लेकर चलने वाला हूं इसके तस से बारह किस निगाले हैं वह इसके है भारा कि आसपास रिप्रेस्टन और रिप्रेस्टन बारा यह थी अपनी फर्ष्ट इसाइज अब मैं आप को बताता हूं अब अपनी एक्साइज रहे डंबल लें दो डंबल और इस तरह आपको पीछे करके मानना है इस तरह जिस तरह बारबल मार रहे थे ठीक तीन चार पांच चैसे साथ आठ नो दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंदरह हो इसके अपन रेप्टिशन रिप्टिशन बारह से पंदरह इसके मानना तक है इपके 세ट लेना है इसके 3 सेट रिप्टिशन 12 से पंदरह तो यह थी अपनी दूसरी एकसराइग आ और मैं आपको त्सरी एकसराईग प्राइस पर बताता हूं ए adjustable कि अब यह आपका झांचों सराइज लिए अपको अब रखेक्राइज लोग और आपको आंगे करके बाहरन अब नहीं वाइट ग्रेप नहीं पकाड़नी है देखिए आप किस तर पगड़ना आपको इसी तरह ये ये आपको इतनी में रखना जितने आपका सोल्डर है हाथों को थोड़ा सा इस तरह नहीं इस तरह रहेंगे हाथ फी अपने ठीक है और इस तरह आपको उठाना है इस तरह उपर पूरा ये दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा हो ठीक इसके भी आपको बारा बारा रेप्रेशन निकालने हैं ठीक है इस तरह मार रहा हूँ आपको भी इस तरह मानना है नीचे इस तरह लाइना ऊपर पेज़ी से एक्टम फिगना नीचे शिलो टाइप में ठीक है आपको इसके से लेना तीन और एप्रेशन दस से बारा ठीक है यह थी अपनी तीसरी अब मैं आपको चौतीक साइच पर बताता हूँ ठीक है अब इस इस तरह हो जाना है इस तरह आपको दंबल को इस तरह मानना है ठीक है इस तरह देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस गैरा बारह तेरह चावदा पंद्रह सोला सत्रह अठारा उनिस बीस ठीक यह हो गया अब इसके बाद फिर इससे हैवी डंबल लेना आपको इस तरह है एक तो टीन चार पांच छे साथ आट नो दस ठीक आपको इस तरह सूपर सेट मानना है ठीक है पर लाइड इसके बाद तुरंत हैवी ठीक है आपने बीस रिप्टेशन छोटे वाले कमारे और द आपको इसफ़े को बाड़ी को जुका कर विश्चतर आपको ये इस तरह घील की आएगी कम से कम आप पांच-पांच केजी के लिए रहे हैं तो आप वीश-वीश के तीन सेट मारिए तो मैं इसको कर लो फिर आप से मिलते हैं तो बैस गाइस आज की वीडियो अपनी यहीं तक थी आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो त्यार मैं जो आपको पांच पांच है तो आपको करना ठीक है ना तो चलिए आप इसी तरह की वीडियो आती रहेंगी तो आपको वीडियो को लाइक को कमेंट सेयर सब्सक्राइब जो जरूर करना है चलिए ठीक आप मिलते हैं सिधे नेस्ट वीडियो पे थैंक यू कर दो